नमस्कार मेरे प्यारे किसान भाइयों, मैं हूं आपका किसान दोस्त जितेंद्र। आप सभी को स्वागत करता हूं indias farming चैनल में। दोस्तों, आज की जो वीडियो रहेगा Colour Capsicum के बारे में रहेगा। अगर कोई किसान भाई Colour Capsicum की farming करना चाहता है तो ये वीडियो को बिना स्किप करके शुरू से अंत तक देखिए, क्योंकि आज की वीडियो में हम लोग कवर करने वाला है कि Colour Capsicum की खेती कैसे आप शुरू कर सकते। अगर आप ये खेती करते हैं तो आपको शुरुआत में कौन सी कौन सी चीज़ की ध्यान देना पड़ेगा, उसमें फर्टिगेशन मैनेजमेंट कैसे होगा, इरिगेशन मैनेजमेंट कैसे होगा, और उसके साथ साथ इसमें कौन सी कौन सी बीमारी आ सकता है और वो बीमारी का हम लोग कैसे उसको ट्रीटमेंट करेंगे, और उसके साथ साथ हम लोग कवर करने वाले हैं कि मार्केटिंग। तो खास करके ये Colour Capsicum के बारे में फुल इन्फॉर्मेशन वीडियो है, तो इसके लिए आप वीडियो को बिना स्किप करके शुरू से अंत तक देखिए। तो चलिए दोस्तों, हम लोग किसान भाई से मिलते हैं और उनसे पूरी इन्फॉर्मेशन लेते हैं। सर, सामने से जो भी किसान भाई देख रहे हैं उनको आपका एक छोटा सा परिचय बता दीजिए।
मेरा नाम काशीलिंग अग्रहार है। मैं बीएससी एग्री कंप्लीट किया हूँ। उसके बाद दस साल एक प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन में मैनेजर बन के काम किया हूँ और लास्ट फाइव ईयर से मैं इंटेंसिव खेती कर रहा हूँ। मेरा पास हाफ एकड़ polyhouse है। हाफ एकड़ polyhouse में लास्ट थ्री ईयर से मैं capsicum ग्रो कर रहा हूँ। सो मेरा गांव Bidar डिस्ट्रिक्ट के पास चिट्टा बोलकर एक गांव है और गांव में मैं खेती करता हूँ। मैं एक एग्री एंटरप्रेन्योर भी हूँ। मैं खेती के साथ साथ मेरा एक कृषि समृद्धि केंद्र बोलकर एक मेरा एग्री क्लिनिक सेंटर है। वो एग्री क्लिनिक सेंटर में मोर देन 500 फार्मर्स को मैं कंसल्टेशन करता हूँ और मेरा एग्री क्लिनिक सेंटर में almost fertilizers, pesticides, bio products, agri machineries और माइक्रो के सभी पार्ट्स, इक्विपमेंट सभी मिलते हैं उधर।
सर, अगर कोई किसान अगर capsicum की अगर खेती करना चाहता है तो उसके लिए ज़मीन की पीएच वैल्यू क्या रहना चाहिए और किस तरीके की ज़मीन को वो चूज करना चाहिए?
आ, कौन सा भी क्रॉप आप ग्रो करने से पहले पहला रहता है कि आपका सॉइल टाइप किस कैसा चाहिए और वो वो सॉइल टाइप में कौन सा क्रॉप अच्छा आता है।
ओके,
अभी हम मैं जो capsicum कर रहा हूँ, एक capsicum capsicum के लिए रेड सॉइल बहुत ही अच्छा है और स्पेशली जो polyhouse में हम कलर जो Colour Capsicum करते हैं, ये जो capsicum हम बाहर नहीं कर सकते, इसको चाहिए कुछ कंट्रोल्ड एटमॉस्फेयर चाहिए।
ओके, ओके, हाँ, ओके, हम्म,
वो कंट्रोल एटमॉस्फेयर के लिए इसको इतना डेलिकेट क्रॉप रहता है, ये polyhouse में ही आता है और polyhouse में रेड सॉइल है तो बहुत ही अच्छा है।
हम्म, ओके,
और सबसे बड़ी बात है कि ये Colour Capsicum करने के लिए आपको पीएच का चाहिए न्यूट्रल पीएच और आपका वाटर ईसी भी बिलो वन परसेंट ही रहना चाहिए।
ओके, ओके,
सो कितना वाटर न्यूट्रिशन ईसी अच्छा रहेगा और पीएच आपको जितना अच्छा न्यूट्रल रहेगा और उससे ज़्यादा है कि एक पानी हो गए पीएच हो पीएच होने के बाद इस जो सॉइल का जो न्यूट्रिशन स्टेटस रहता है, जो माइक्रोबियल लोड रहता है, फर्टिलिटी रहता है, वो फर्टिलिटी भी बहुत ही अच्छा रहना चाहिए।
हम्म, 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 ओके,
अगर आपके कौन सा भी क्रॉप आप जाओ, आपका सॉइल का फर्टिलिटी अच्छा नहीं रहा, आपका धो आपका पीएच ठीक रहते six point five to seven point neutral pH है तो भी आपका फर्टिलिटी अच्छा नहीं रहे तो आपका फसल अच्छा नहीं आ पाएगा।
हम्म, हाँ हाँ। ओके।
पीएच एक ही नहीं मैटर करता है कि आपका सभी अच्छा होगा।
ओके।
सो इसके कौन सा भी क्रॉप स्पेशली ऐसा जो capsicum जो क्रॉप कर रहे हो, ये क्रॉप ऐसा है कि हाइब्रिड है, ये बहुत खाता है, बहुत खाता है, बहुत देता है।
ओके। हम्म हम्म। ओके। ओके।
अभी ये आधा एकड़ polyhouse है, ये आधा एकड़ polyhouse में मैं चार फीट का रो बनाया।
ओके। ओके।
ये चार फीट का रो में मैं एक डेढ़ फीट को एक एक लगाए तो भी मेरे को टोटल पाँच हज़ार आगा लगाए सीडलिंग्स हाफ एकड़ में, हाफ एकड़ में फाइव थाउजेंड सीडलिंग्स लगाऊँ।
हाफ़ एकड़ में हाफ़ एकड़ ओके। ओके।
सो मेरे को एक सीडलिंग का कॉस्ट है दस रुपये।
ओके ओके हाँ।
सोचिए जब आप खेती स्टार्टिंग कर रहे हो तब भी आपका सीडलिंग का कॉस्ट पचास हज़ार हो रहा है।
हाँ हाँ। ओके।
तो आपको टाइम देना है कि इसका फर्टिलिटी इंप्रूव करके अंदर रख पाऊँ रखो।
करेक्ट हाँ।
इनिशियल जब तक आप फर्स्ट फ्रूट हार्वेस्ट करना स्टार्ट करोगे, जब ग्रीन आपको ग्रीन के पर्पज़ लिए तो फोर्टी फाइव डेज से आपका हार्वेस्टिंग स्टार्ट होगा।
हाँ हाँ। ओके।
जब आप कलर के लिए हार्वेस्टिंग करना स्टार्ट किया तो seventy five rupee seventy five days तक आपको टाइम लगेगा।
ओके।
जब तक आपका इन्वेस्टमेंट हो जाएगा डेढ़ लाख के करीब करीब।
ओके।
तो सॉइल का फर्टिलिटी मैनेज के लिए फर्टिलाइजर सोचो, ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर छोड़ो, इनऑर्गेनिक छोड़ो, और कौन सा भी पेस्ट एंड डिसीज मैनेजमेंट, और जो भी इसका जो लेबर का स्टेकिंग टाइंग जो भी रहता है डेढ़ लाख तक जाएगा।
ओके। हाँ हाँ। हाँ हाँ। ओके।
तो आपका जितना इन्वेस्टमेंट इतना ज़्यादा है तो आपको जब प्रिपेयर करते हो तो परफेक्ट प्रिपेयर करके अंदर पाँव रखना चाहिए, नहीं तो बहुत ही बुरा हाल हो जाएगा।
ओके।
अभी लास्ट तीन साल से खेती कर रहा हूँ, ये स्पेशली polyhouse में।
हाँ हाँ। ओके।
फर्स्ट मैं कुकुम्बर लिया, कुकुम्बर में हाफ एकड़ में फिफ्टीन टन्स लिया, मैं चार लाख से ज़्यादा कमा नहीं पाया, क्योंकि जब भी मार्केट में लेते तो पर bag fifteen to fifteen rupees से ट्वेंटी रुपीज़ के से ज़्यादा नहीं गया।
ओके। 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 ओके।
लास्ट ईयर भी मैं कैप्चिंग निकाला, ये हाफ एकड़ में almost sixteen to seventeen ton तक निकाला।
हम्म हम्म। ओके।
लास्ट ईयर का हमारा टाइम क्या कुछ भी बोलते बहुत ज़्यादा चैलेंजेस थे, कोरोना आया तो हम लास्ट ईयर में उससे कोरोना से पहले जब भी मार्केट में गए तो पंद्रह बीस तीस चालीस के ऊपर पैसा नहीं लिए, तो ओवरऑल इतना लिए तो भी मेरे को पाँच लाख से ज़्यादा नहीं मिला।
ओके। हाँ हाँ हाँ। ओके। ओके ओके हाँ।
तो ऑलमोस्ट मैं तीन लाख के ऊपर मैं इन्वेस्टमेंट किया हूँ, तो मेरे को एक दो लाख पे मिला।
हम्म हम्म। ओके।
मैं बोलता हूँ ये जो इन्वेस्टमेंट किया हूँ, ये हाफ एकड़ पॉलिश बनाने के लिए मेरे को सोलह लाख रुपये खर्च हुआ है।
हम्म हम्म। Okay okay.
सो दस लाख गवर्नमेंट सब्सिडी दिया है और छः लाख में मैं फार्मर शेयर करके लिया हूँ।
हाँ हाँ। हाथ से हम्म।
और लास्ट ये खेती रहता है हर टाइम हमारा दिन ही नहीं रहता है, एक बार हमको मार्केट अच्छा रहता है, अच्छा ज़्यादा कमाते हैं।
हम्म हम्म हम्म। हाँ।
इस साल देखो अभी ये एटी डेज़ का क्रॉप है, अभी तक मैं इस साल लास्ट ईयर एक्सपीरियंस के ऊपर अभी ये थर्ड क्रॉप है, capsicum सेकंड क्रॉप है, polyhouse में थर्ड क्रॉप है, अभी तक मैं दो टन हार्वेस्ट कर चुका हूँ।
हम्म हम्म हम्म। हाँ हाँ। हाँ हाँ। ओके।
अभी तक मेरा ऑलमोस्ट सेवेंटी फाइव परसेंट से ज़्यादा मेरा इन्वेस्टमेंट पैसा आ गया स्टार्टिंग ही।
ओके। Okay okay.
अच्छा है कि इस बार जो क्रॉप की फसल भी अच्छा है लास्ट कम टाइम से, और जो प्राइस मिला है सिक्सटी रुपीज़ से एटी रुपीज़ के बीच में मिला है, तो मेरे को अच्छा है एक लाख बीस हज़ार एक लाख तीस हज़ार अभी भी हुआ है।
हम्म हम्म। ओ। हम्म हम्म हम्म।
तो मुझे लगता है कि अभी जो आने वाले दिन में अभी टेम्परेचर बढ़ता रहता है, आता रहता है, इस टाइम पे मैं ये चैलेंजेस को फेस करके अच्छा हम nutrition management, pest management, environment control करके ग्रो है तो इस साल पैसा बनेगा मुझे मुझे लग रहा है।
ओके। ओके।
सो, जो तीन साल से मैं वेट कर रहा था, मुझे लगता है कि इस साल शेड नेट polyhouse का पैसा और क्रॉप का पैसा सभी आने का इस मेरे को लग रहा है, इसलिए एफर्ट भी डाल रहे हैं हम।
हम्म ओके।
देखते हैं क्या होता है अभी आने वाले पल में।
ओके। ओके ओके जैसे अगर कोई नया किसान है उसको उनको अगर Colour Capsicum की प्लांटेशन करना है तो शुरुआत में ज़मीन की प्रिपरेशन कैसे करना चाहिए और कौन सी महीने पे उनको प्लान करना चाहिए, कौन सी मंथ में उनको प्लांट लगाना चाहिए, उसके बारे में थोड़ा बताइए।
सो, मेरा ख्याल से ये capsicum जो है राउंड the year आप कभी भी प्लांटेशन कर सकते हो।
ओके।
तो मेरा एक्सपीरियंस से बोलता है कि आप रेनी सीजन एंड पे आप प्लांटेशन किए तो आप फुल ये जो क्रॉप रहता है आप जितना अच्छी तरीके से मेंटेन करोगे उतना अच्छी तरीके से क्रॉप आएगा।
ओके।
इसका मिनिमम एट मंथ से सोलह महीना दो साल तक इसका क्रॉप निकालते रहते हो।
ओके हाँ हाँ।
तो इसे लॉन्ग ड्यूरेशन क्रॉप है, आप राउंड the year कभी भी कर सकते हो, बट इसका जो प्राइस जो भी रहता है फेब्रुवरी से जुलाई अगस्त तक ज़्यादा रहेगा।
ओके। ओके।
क्यों ज़्यादा रहे तो इस टाइम पे ये क्रॉप डेलिकेट इतना क्रॉप है, it's a very prone to disease and pest.
hmm Okay.
So manage करना उतना आसान नहीं है। अगर ये टाइम पे हम मैनेज कर पाते तो ये टाइम पे लगाना बहुत ही अच्छा है।
हाँ हाँ। ओके।
और जब भी आप खेत स्टार्ट करते हो, स्टार्टिंग आप लैंड प्रिपरेशन कैसा करना, we have to go with एक ग्रीन मैन्यूरिंग क्रॉप बोलते हैं ना, सन्याम दहेंचा, कौन सा भी क्रॉप लेने से पहले ऐसे ग्रीन मैन्यूरिंग क्रॉप लेना है।
हाँ हाँ। ओके हाँ। हाँ सर हाँ हाँ हाँ। ओके।
जब आप उसका ग्रैंड ग्रोथ पीरियड बोलते हैं, हर किसी हर क्रॉप का एक ग्रैंड ग्रोथ पीरियड रहता है।
हम्म हम्म।
ग्रैंड ग्रोथ पीरियड क्या रहता है बोले तो हर क्रॉप का एक फ्लावरिंग इनिशियल स्टार्ट होता है।
ओके।
सो ओवरऑल एक दस बारह परसेंट फ्लावरिंग आ गए तो उस क्रॉप को फोलिएज को धनिया दहेंचा सन्याम उसको ज़मीन में मिलाना है, रोटर मार के ज़मीन में मिलाना है।
ओके।
इससे क्या होता है, सॉइल का ऑर्गेनिक कार्बन भी बढ़ेगा।
हाँ।
इसके जो सॉइल का माइक्रोबियल लोड बढ़ते हैं, जैसा समझो आप अजोस्पिरिलम, पीएसबी, ट्राइकोडर्मा, स्यूडोमोनास, जो क्रॉप का बेनिफिशियल माइक्रोबियल लोड है उसका पॉपुलेशन ज़्यादा बढ़ेगा इससे, क्योंकि ये जो सन्याप हम सॉइल में इनकॉर्पोरेट करने से क्या होगा, सॉइल का एरेशन बढ़ेगा, सॉइल का फर्टिलिटी बढ़ेगा।
ओके। हम्म हम्म। हाँ हाँ। ओके ओके ओके। हम्म हम्म। बढ़ेगा ओके।
तो ये माइक्रोब डेवलप होने के लिए जितना कंजीनियल एनवायरनमेंट चाहिए वो वो क्रॉप देता है।
ओके।
तो इसके बाद हम कौन सा भी क्रॉप लो बढ़िया आएगा।
हम्म हम्म हम्म।
तो मिनिमम मिनिमम आपको जितना सॉइल फर्टिलिटी फर्टिलिटी अच्छा रहेगा उतना आपका हेडेक कम होगा, उतना डिसीज पेस्ट कम रहेगा।
ओके। ओके।
जैसा समझो आप अच्छा आदमी है, आता खाता पीता तो है, जितना अच्छा बढ़ता है उसको रोग डिसीज कुछ भी नहीं आएगा।
हम्म। नहीं आता।
सर्दी आता थोड़ा तो चला जाता है।
हाँ।
अगर वो टोटली रासायनिक पिज़्ज़ा पिज़्ज़ा खा के जो भी ऑयली फूड खा के जो बढ़ता है उसको हर कुछ भी आएगा, वो हर समय उसको एंटीबायोटिक देना पड़ेगा।
फास्ट फ़ूड खा के हम्म हम्म हम्म। हाँ हाँ।
इसका भी सेम है कॉन्सेप्ट, जितना आप उतना बेस रखोगे सॉइल का उतना अच्छा क्रॉप आएगा, उसका हेडेक कम रहेगा।
सेम है हाँ। हम्म ओके।
जितना वीक से स्टार्ट करोगे उतना हेडेक आएगा।
ओके।
उससे क्या होता है, कॉस्ट बेनिफिट रेशियो हम बोलते हैं ना, इन्वेस्टमेंट ज़्यादा होगा प्रॉफिट कम होगा।
ओके। ओके। ओके।
जो मैं जो बोल रहा हूँ इनिशियल इन्वेस्टमेंट है, बाद में कॉस्ट कम है।
ओके ओके।
ओवरऑल आप ब्रैकेट देखें तो इन्वेस्टमेंट कम होगा और प्रॉफिट ज़्यादा होगा।
हाँ हाँ। Okay okay.
और
जैसे अगर कोई किसान अगर ये क्रॉप लगाएगा तो प्लांट टू प्लांट क्या डिस्टेंस रखना चाहिए, रो टू रो क्या डिस्टेंस रखना चाहिए और पर एकड़ में कितना आपका प्लांट आएगा और खर्चा कितना आएगा, उसके बारे में थोड़ा बताइए।
तो मैं ये polyhouse में रिजवान कंपनी का सीड है, ये दो कलर है, एक रेड है एक येलो है।
हाँ हाँ। हाँ हाँ।
तो मैं फोर फीट का रो रखा हूँ और एक plant to plant 1.25 feet के एक प्लांट लगाया हूँ।
ओके। ओके।
इस हिसाब से total five thousand पर हाफ एकड़ हाफ एकड़ गिरेगा।
हाफ एकड़ में फाइव थाउजेंड। हाँ हाँ।
और ये जो क्रॉप है, एक फ्रूट एक Plant five thousand का, एक प्लांट मिनिमम चार के जी देगा, मिनिमम चार production देगा।
Okay. ओके. Production production okay.
तो ट्वेंटी टन तो मिनिमम हाफ एकड़ में आप निकलोगे, अच्छे मैनेजमेंट किया तो।
Okay okay okay.
आपको दस भी आता है, ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव थर्टी निकल सो भी एग्जाम्पल्स है।
Okay.
जितना अच्छा लॉन्ग ड्यूरेशन का आप मैनेज करोगे उतना अच्छा हो जाएगा।
Okay okay.
तो इसका खासियत ये है कि ये जो क्रॉप है, स्टार्टिंग जो कुछ न्यूट्रिएंट्स इसको ऐसा है कि इसको ज़्यादा चाहिए।
हम्म ओके।
सो इनिशियल स्टेज में टिल थर्टी थर्टी फाइव डेज उसको चाहिए ओवरऑल न्यूट्रिशन।
ओके हम्म
और उसका स्टेज होने की जब फ्रूट फ्लावरिंग स्टेज होता है उसको ज़्यादा लगेगा, ज़्यादा लगेगा, कैल्शियम ज़्यादा लगेगा इसको, इसको बोरान ज़्यादा लगेगा, इसको मैग्नीशियम लगेगा, इसको पोटाश लगेगा, उसके साथ इसको ग्रो होने के लिए फास्फोरस भी चाहिए।
हम्म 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 ओके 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 हम्म
तो ये जो क्रॉप है इसको कभी कभी फेरस और बोरान, जिंक, ये जो overall है ना प्राइमरी और सेकेंडरी न्यूट्रिशन जो बोलते हैं उसको ज़्यादा चाहिए।
हम्म okay ओके
इसके साथ माइक्रोन्यूट्रिएंट भी उसको डेली देना पड़ेगा। ये ज़्यादा खाता है, ज़्यादा देता है, तो इसको ऐसे देने की ज़्यादा बोले तो एक ही साथ नहीं देने का,
okay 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 but time to time देना है।
ये वीकली शेड्यूल रहता है।
ओके।
वीकली शेड्यूल में ऐसे ऐसे देना है।
कैसे रहता है जैसे आप बताएंगे तो?
मैं बोला थर्टी थर्टी फाइव डेज के थर्टी डेज तक हमको ओवरऑल न्यूट्रिशन माइक्रोन्यूट्रिएंट सभी, सेकेंड न्यूट्रिएंट सभी, ड्रिप में नाइनटीन छोड़ते रहते हैं, बट ट्वेल्व सिक्सटी वन छोड़ते रहते हैं वीकली, एक बार नाइनटीन छोड़ते रहते हैं, बाद में twelve sixty one with magnesium sulphate डाल के छोड़ते हैं।
ओके। हम्म Okay.
So till thirty thirty five days तक एक बार दो बार टोटल माइक्रोन्यूट्रिएंट का जो पैकेज रहता है वो छोड़ते हैं, एक लीटर एक एकड़ को ऐसे छोड़ते हैं।
ओके ओके इधर मैं आपको थोड़ा रुकना चाहूँगा। जैसे आपने बोला कि प्लांट लगा दिया, प्लांट लगाने के बाद आपका जो फर्टिगेशन जो शेड्यूल है वो कब से चालू होता है और किस तरीके से चालू होता है, थोड़ा सामने से जो भी किसान भाई उनको थोड़ा डिटेल्स में बता दीजिए।
अभी ये लगाने से पहले आपको बेसोलोस लगाना पड़ेगा, डालना पड़ेगा।
हाँ हाँ।
बेसोलोस में आपको ये ध्यान रखना पड़ेगा सभी ग्रैनुल फॉर्म में रहना चाहिए।
हम्म हम्म
फर्टिलाइजर फर्टिलाइजर में ऐसा रहेगा, डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म्स रहेगा, ग्रैनुल फॉर्म में रहेगा, सल्फेट फॉर्म में रहेगा, चिलेटेड फॉर्म में रहेगा या ई डी टी ए फॉर्म में रहेगा।
ओके।
हम अब जब भी बेसल डोज डालते हो हम ग्रैनुल फॉर्म में रहेगा। ग्रैनुल फॉर्म का मतलब ये है कि जब बेसल डोज देते हो तो लॉन्ग ड्यूरेशन के लिए क्रॉप को देता रहेगा वो।
हम्म हम्म ओके।
सो इसका ध्यान रखते हुए हमको एन पी के और secondary nutrients, magnesium, calcium, sulphur, इसको भी ध्यान रखना पड़ेगा।
के ओके okay okay हाँ हाँ।
और ये इनिशियल बेसल डोज बोल रहा हूँ मैं, नहीं जब प्लांट लगाने से पहला ही बेसल डोज बोलता ऐसा रहता है कि लगाने से पहला लगा इसमें बेड के ऊपर डाल के उसको ज़मीन मिट्टी में अच्छा मिक्स मिक्स करना।
कितना दिन के बाद ये प्लांट लगाने, मतलब दस दिन पंद्रह दिन में प्लांट लगाने पहले? ओके पहले ओके। मिट्टी में सॉइल में मिक्स करना। ओके।
और इसका यह भी खास रखना चाहिए कि जब हम फर्टिलाइजर डालते हैं सॉइल का मॉइस्चर बना के रखना है।
हम्म हम्म ओके ओके
जितना हम सॉइल में मिक्स करते हैं ऊपर नहीं फेंकने का, जब ऊपर फेंकने तो ऐसा बहुत न्यूट्रिएंट्स है कि जो एवापोरेट हो जाएगा।
ओके ओके हम्म
इमीडिएटली हम सॉइल पे एवापोरेट करके पानी देना है।
ओके।
जब वो न्यूट्रिएंट्स उधर ही होल्ड करके रखिएगा, जब वो क्रॉप दिया है वो लेके जाता है।
ओके।
उसके साथ हम माइक्रोन्यूट्रिएंट्स देते हैं। जो मैं हूँ न्यूट्रिएंट्स यानी पी के सेकेंडरी आरा का यूज़ करता हूँ और रेनाडो का भी माइक्रोन्यूट्रिएंट्स यूज़ करता हूँ।
ओके। हाँ हाँ। ओके।
तो ये बेसल डोज होने के बाद तो कुछ सॉइल कंडीशन में डालता हूँ।
हम्म। ओके।
होने के बाद फ़र्स्ट टेन डेज़ कुछ भी फर्टिगेशन नहीं है लगाने के बाद।
हम्म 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 हम्म।
हाँ जब झाड़ एक दो तीन इंच बढ़ेगा, नए नए फ्रेश लीव आएगा, तब इनिशियली मैं नाइनटीन ऑल से स्टार्ट करता हूँ।
लगाने की बात ओके। हम्म हम्म। हम्म हम्म। नाइनटीन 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 हाँ।
हाँ नहीं नहीं एन पी के स्टार्ट करता हूँ।
ओके हाँ।
तो उसके साथ एक बार नाइनटीन ऑल करता हूँ, एक बार ट्वेल्व सिक्सटी वन देता हूँ।
और दोनों के बीच में टाइम कुछ है?
Four days four days तो first thirty thirty five days होने के बाद जब उसका फ्लावरिंग स्टार्ट होना स्टार्ट करता है, तब हम उसका नाइनटीन ऑल अभी पूरा टोटल से ग्रुप से निकाल देते हैं।
four days okay हाँ। ओके। ओके।
बाद में हमका शेड्यूल रहता है thirteen zero forty five calcium nitrate एक बार देते हैं और twelve sixty one with manganese sulphate एक बार देते हो और दोनों का डिस्टेंस रहता है दो तो तीन बार।
Okay. ओके. Okay. ओके हम्म।
इसका बीच में हफ़्ते में एक बार हम इसको जो capsicum चाहिए जिंक, फेरस और बोरान, ये ज़्यादा चाहिए इसको माइक्रोन्यूट्रिएंट से।
हम्म। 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 ओके। माइक्रोन्यूट्रिएंट्स है ओके।
तो ये एकड़ के हिसाब से आप सभी two fifty two fifty two fifty gram initial stage पे हफ्ते को एक बार देते रहते हैं इसको।
हाँ हाँ हाँ। ओके ओके हम्म।
तो पूरा प्राइमरी न्यूट्रिएंट्स हो गया, सेकेंडरी न्यूट्रिएंट्स है, ये माइक्रो न्यूट्रिएंट हो गए।
हम्म।
ये मैनेज कंटिन्यूसली हम forty forty five day sorry seventy five days तक कैसे करेंगे।
हम्म।
जैसे जैसा स्टार्टिंग हम एक एक किलो देते हैं, जैसे जैसा फ्रूट बढ़ते जाएगा, ग्रोथ बढ़ते जाएगा, हम ये कैल्शियम नाइट्रेट जिसका क्वांटिटी हम एक से दो किलो, दो के तीन किलो तक ला के रखेंगे।
हम्म हम्म हम्म। ओके।
एक बार इसका जो मैक्सिमम ग्रोथ हमको लगता है तब एक स्टैंडर्डाइज करके वही लास्ट तक छोड़ते रहते हैं।
हाँ। फ्रीज कर देने का।
जब नीचे का फ्रूट्स कटिंग करते रहते हैं, ऊपर का ग्रोथ होता रहता है, एक स्टैंडर्ड दो किलो तीन किलो स्टैंडर्ड बनते हैं, वो स्टैंडर्ड से लास्ट तक ट्वेल्व महीना बारह महीने तब तक तब तक हमको छोड़ते ही जाते हैं उसको।
ओके। हम्म हम्म। ओके। हम्म। Okay okay.
सो ये टोटल ओवरऑल न्यूट्रिशन मैनेजमेंट हो गए।
हम्म हम्म हम्म।
जो कैसा करना, अगेन मैं बोल रहा हूँ, ये जो थंब रूल नहीं है, ये जो मैं बोल रहा हूँ ये मेरा एनवायरनमेंट का मेरा सॉइल फर्टिलिटी के ऊपर मैं ऐसा कर रहा हूँ।
हाँ हाँ। करेक्ट ओके।
और ऐसा जगह रहता रहता है कि उस सॉइल में कुछ कमियाँ रहता है, उसका पीएच थोड़ा ज़्यादा थोड़ा टुवर्ड्स एसिडिक रहता है, टुवर्ड बेसिक रहता है।
हम्म हम्म हम्म। ओके हम्म।
तो हर एक पीएच में ऐसा एक न्यूट्रिएंट कम रहता है, ज़्यादा रहता है।
ओके हाँ।
एग्जाम्पल आप समझो रेड सॉइल, आपको रेड सॉइल में कभी मैग्नीशियम डिफिशियंसी रहेगा, कभी कभी पोटेशियम डिफिशियंसी रहेगा, सो कभी कभी आपको बोरान डिफिशियंसी भी रेड सॉइल में ज़्यादा आएगा।
हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म। ओके। ओके।
ये जो एसिडिक पीएच में, जब आप अल्कलाइन पीएच जाओगे तो सिक्स पॉइंट सेवन के ऊपर जाएगा, तब उस उस क्रॉप में मैग्नीशियम ज़्यादा रहेगा, उधर उधर जिंक फेरस मैग्नीज का डिफिशियंसी ज़्यादा आएगा।
हाँ। ओके। ओके।
तो ये एक ओवरऑल क्रॉप पैटर्न के सॉइल के ऊपर आपका माइक्रोन्यूट्रिएंट जो देना जो नहीं देना है उसको डिसाइड करना है।
वो आपके क्रॉप के ऊपर डिसाइड करना है।
क्रॉप के ऊपर सॉइल के ऊपर डिपेंड रहेगा।
ओके।
कुछ भी ऐसे न्यूट्रिशन ऐसे नहीं कि स्टैंडर्ड यही है।
हाँ हाँ।
अच्छा क्रॉप कैसा ग्रोथ हो रहा है उसमें कमी है, हर झाड़ बात करेगा।
ओके।
उस वो जो झाड़ बोलता है उसको वो खाना देना है।
अच्छा अच्छा।
तो सॉइल भी जो है मेरे पास इतना है इतना देता हूँ।
ओके।
ये जो माइक्रोन्यूट्रिएंट है ना उसको मैनेज करना बहुत ही अच्छा है। माइक्रोन्यूट्रिएंट एक चीज़ ऐसा है कि वो इस वर्क एज ए कैटलिस्ट, उसका उसको ध्यान में रखना बहुत ही ज़रूरी है।
ओके, हाँ हाँ। ज़रूरी, हाँ हाँ।
सो वो माइक्रोन्यूट्रिएंट हम ज़रूरी है तो एक एक माइक्रोन्यूट्रिएंट एक एक का कोरिलेशन रिग्रेशन रहता है मेजर न्यूट्रिएंट के साथ।
ओके, हाँ हाँ।
एक का माइक्रो सप्लाई दूसरे को अवेलेबल लेके लेके जाएगा उसके साथ।
हम्म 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 हम्म।
इस वर्क लगे कैटलिस्ट, सो उसका भी ध्यान में रखना बहुत ही ज़रूरी है।
ओके। ओके ओके ओके, बहुत अच्छा इन्फॉर्मेशन है।
और
अभी कोई किसान भाई अगर ये हाफ एकड़ में लगाता है तो उनको प्लांट प्लस आपका जो फर्टिगेशन मैनेजमेंट प्लस माइक्रो न्यूट्रिएंट्स जो भी देंगे तो क्या बजट रखना पड़ेगा, इनिशियल बजट उनको?
देखो स्टार्टिंग से तो पचास हज़ार तो आपको प्लांट के लिए होगा और हाफ एकड़ में, तो उसके साथ आपको पच्चीस हज़ार रुपये फर्टिलाइज़र के लिए लगे डालना पड़ेगा और एक तीस हज़ार रुपये उसको डिसीज पेस्ट मैनेज करने के लिए लगाना पड़ेगा और जो बाकी पचास हज़ार है man power management string tying जो भी बना उसके लिए मैनेज रख के बनना पड़ेगा।
प्लांट के लिए? हाँ, हाफ एकड़ में। ओके। हाँ हाँ। हाँ। मैन पावर
तो मैं बोलूँ जब तक आप फ्रूट फर्स्ट फ्रूट के लिए आपको डेढ़ लाख रुपये खर्च होगा, वो ना इधर ना इधर जो भी रहते ओवरऑल तक आपको डेढ़ लाख रुपये बाजू रख के खेती करना है।
ओके। तो हम्म उतना बजट रख के ही करना है।
और इसमें जो भी आप दो दिन तीन दिन लेट नहीं कर सकते इसको।
ओके ओके ओके।
अगर झाड़ को टाइमली नहीं बने तो पूरा इतना डेलिकेट रहेगा, फट होकर तोड़ जाएगा।
टूट जाएगा। हम्म।
तो इसको टाइमली करना ही है, तब भी फसल है।
ओके ओके
करना है तो इन्वॉल्व होकर करना है, नहीं तो नहीं तो खा जाता है हमको भी।
okay ओके ओके. अभी जैसे अभी हम लोग बात करेंगे, जैसे उसका डिजीज़ क्या रहता है, अगर कोई अगर डिजीज़ आता है तो उसको कैसे कंट्रोल कर सकते हैं आप उसको?
अभी मैं बोला था पेस्ट मैनेजमेंट, इसमें ज़्यादा पेस्ट प्रॉब्लम आता है थ्रिप्स एंड माइट्स का ज़्यादा आता है, और जो white flies, thrips mites white flies, ये चीज़ तीन जो है सकिंग पेस्ट का प्रॉब्लम है बहुत ही ज़्यादा रहेगा।
हाँ। ओके। हम्म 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 हम्म
इन तीनों को कंट्रोल करना बहुत ही ज़रूरी है।
ओके।
और जब फ्रूट्स डेवलप होता है तो उसका कैटरपिलर का फ्रूट ईटिंग पॉड बोरर का प्रॉब्लम भी आएगा।
करेक्ट।
तो ये सभी मैनेज करने के लिए हम जो मार्केट का दवा है, जो थ्रिप्स के मेंटेन करने के लिए रिजेंट आता है, वो फिर आता है और फेगंतेस आता है, पोलो जब आता है, बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं मार्केट में।
हम्म हम्म करेक्ट, हाँ।
और ये जो प्रोडक्ट्स है सभी कॉस्टली है, इसको यूज़ करना है, मैंने बोला इसको यूज़ नहीं करना, करना है।
कॉस्टली, हाँ हाँ हाँ। नहीं, हाँ। हम्म हम्म,
और दूसरा माइट्स के करने के लिए ओबेरान जो जो डिफरेंट फार्मुलेशन है, माइटेक्स है, जो भी है वो है प्रोडक्ट मार्केट में, वो सभी कॉस्टली है।
हाँ हाँ हाँ। कॉस्टली, हाँ।
हमको ये यूज़ करना बिना capsicum में दूसरा चारा नहीं है।
हाँ हाँ।
हमको ये भी फोकस करना है कि कॉस्ट कैसे कम करें।
हम्म हम्म
इसके लिए मैंने क्या किया, देसी का जो प्रोडक्ट्स है लोकली मिलता है उसका इन्वॉल्व किया।
हम्म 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 हम्म,
अभी मैं उन लोगों को बोलते चार दिन को पाँच दिन को एक मारना है। मैंने ये जो केमिकल स्प्रे है उसको मैंने दस दिन को एक बार कर दिया, आठ से दस दिन को एक बार।
हाँ। हम्म हम्म हम्म,
बीच में एक डिफरेंट हमने जैसा पंगे में पिन्नट का ऑयल, होंगे ऑयल बोलते हैं लोकल, होंगे ऑयल दो सौ लीटर पानी में इनिशियल स्टेज वन लीटर होंगे ऑयल डालते हैं, उसमें हाफ लीटर नीम ऑयल डालते हैं, इनिशियली थ्री हंड्रेड एम एल डालते हैं टेन थाउजेंड पी पी एम का।
हाँ हाँ हाँ। हम्म हाँ। नीम ऑयल डालते हैं। हाँ हाँ।
उसका जो पानी में दो सौ लीटर पानी में जब होंगे ऑयल डालते हैं तो ऊपर आएगा, उसको पानी में डिजोल्व करना है।
हाँ। करेक्ट।
इसलिए हम क्या करते हैं उसमें आठ से दस एग लोकल एग डालने के बाद पूरा डिजोल्व होगा।
ओके।
वो जो स्प्रे है हम, हाँ देसी कौन से भी चलता है, वो डालने के बाद हम रेगुलर स्प्रे करते रहते हैं।
देसी है क्या वो? देसी है कि हाँ। हाँ हाँ।
इससे जो होगा, जो ऑयल रखना नहीं है, इमीडिएट मिक्स करके मारना है।
हाँ, कितना दिन रखना पड़ेगा उसको? हाँ तुरंत ओके हाँ।
इससे क्या होता है, जो ऑयल का रहता है इससे अल्कलाइन, उसका जो अगर सोचो आपके ज़्यादा गम ऑयल आप लगाओ, जितना अनकंफर्टेबल फील होता है आपको, उसको हम खा भी नहीं पाते, अनकंफर्टेबल फील होता है ज़्यादा।
हम्म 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 ओके। हाँ। हाँ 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 करेक्ट। हाँ हाँ हाँ।
तो इंसेक्ट पेस्ट के लिए भी ऐसा ही है, उसका मूवमेंट के लिए अनकंफर्ट हो जाएगा, सफोकेशन होगा।
वो सही है। ओके।
वो सफोकेशन क्या होता है कि वो मर जाएगा, एक दो दिन रह के।
ओके ओके। हम्म हम्म। तो प्लांट को कुछ उसमें नुकसान ओके ओके हाँ हाँ।
प्लांट को कुछ नहीं है, प्लांट का शाइनिंग अच्छा आएगा फिर। और उससे क्या होता है, जो भी जो बैक्टीरिया का इन्फेक्शन हो, फंगल इन्फेक्शन हो, वो जो हम जो आर्टिफिशियल एनवायरनमेंट क्रिएट कर रहे हैं प्लांट के ऊपर अल्कलाइन कंडीशन, उसमें जो ये डिसीज पेस्ट मर जाएगा सफोकेशन से।
हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म। ओके ओके अच्छा।
इंसेक्ट पेस्ट तो जो स्मॉल एग्स वो जो ईजिली मूव नहीं पाएगा क्योंकि वो डिस्टर्ब होगा बहुत, सो पॉपुलेशन ऑटोमेटिकली नेचुरली कम हो जाएगा।
ओके। हम्म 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 हम्म। ओके हाँ हाँ।
और मेरा इससे और एक है, और मैं तो बोला कि ये एक फॉर्मेशन है।
हाँ हाँ।
दूसरा है कि हमको जब भी आपको ग्रोथ का फैक्टर प्रॉब्लम हो रहा है, वायरस ज़्यादा बढ़ रहा है, सो मैंने इधर क्या किया, देसी कौ का मिल्क, सो 200 लीटर पानी में 10 से 15 लीटर देसी कौ का मिल्क, उसमें 1 से 1.5 किलो शुगर, हाँ ये दोनों मिलके हमने कभी कभी हमको वायरस का इन्फेक्शन लग रहा है, जो ग्रोथ का हमको शॉर्टेज लग रहा है, अच्छा लगता तभी वो वो मार मारते, वो मारने के 2-3 के बाद फ्रेश लगे क्रॉप पूरा।
हाँ। हम्म हम्म। ओके। मिल्क हम्म। शुगर ओके। हम्म हम्म। ओके। ओके हम्म
सो मिल्क में, देसी कौ मिल्क में इतना मिनरल्स विटामिन जो है, कैल्शियम है, सभी क्रॉप को मिलेगा, फ्रेश लगेगा।
हम्म
और जो शुगर है, शुगर स्प्राउट का अच्छा आएगा।
हम्म हम्म। ओके।
जो जो भी वायरस, ये जो मेरा देसी कौ से, देसी कौ का जो खासियत है, जो मेरा इन्फॉर्मेशन पता चला पता चला कि वो वायरस का प्रोटीन, वायरस का प्रोटीन चेन ब्रेक करेगा।
हम्म। हम्म। ओके हम्म हम्म
उसका डेवलपमेंट जो फेज रहता है, ये कोई इंसेक्ट जो पेस्टिसाइड जो भी फंग वो कर नहीं पाएगा।
हम्म
ये देसी कौ का जो मिल्क है, यूरिन है, वो वायरस का प्रोटीन ब्रेक करेगा।
हाँ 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 हाँ। ओके तो हाँ।
ब्रेक करने से उससे ऑटोमेटिक सेल्फ स्टार्ट होगा। जब वायरस का प्लांट ऑटोमेटिक बढ़ना स्टार्ट होगा, वो मैं इधर एक्सपेरिमेंट भी किया हूँ।
हम्म। हाँ हाँ।
और उसके उसके साथ क्या करता हूँ मैं, ये जीवामृत, जीवामृत कभी कभी उसमें डिकम्पोजर डाल के रेगुलरली जीवामृत भी स्प्रे करते रहता हूँ।
हाँ हाँ। हम्म। हम्म
सो स्प्रे करने से क्या होता है कि मेरा जो इतना प्लांट आपको हेल्दी अच्छा दिख रहा है, सो रेगुलरली मैं ऑर्गेनिक डिकम्पोजर स्प्रे करता हूँ, जीवामृत स्प्रे करता हूँ और हंगेल नीमर करता हूँ, शुगर का शुगर और देसी कौ का मिल्क स्प्रे करता हूँ।
हम्म हाँ हाँ। हम्म हम्म। करेक्ट है। हाँ। हाँ हाँ।
ये देसी ये करने से इसके साथ जो जब नेसेसरी लगता है मेरे को इसको भी इसको इससे कंट्रोल नहीं होगा, ये भी चाहिए, तब एक एक लेता रहता हूँ।
हाँ हाँ। ओके।
सो इससे क्या होगा, मेरे को जो फर्टिलाइजर पेस्टिसाइड का जो इनपुट है या बाहर से लाने का जो कॉस्ट है, उसको ऑलमोस्ट थर्टी फोर्टी परसेंट आपको कम हो जाएगा, बच जाएगा।
हाँ। ओके बच जाएगा। हाँ हाँ।
सो ये जो तरीका है हम बहुत ही फॉलो किया तो बहुत ही ठीक होगा, आपको ओवरऑल कॉस्ट कम होगा, कि फसल ज़्यादा होगा तो इनकम ऑटोमेटिक ज़्यादा होगा।
Okay.
You can try it in for any other crops.
Sir अगर हम लोग मार्केटिंग का इसका अगर देखेंगे तो कहाँ उसका मार्केट प्लेस रहता है एक्चुअली, कहीं पे सही मार्केट मिलेगा किसान भाई को?
मेरा ख्याल से जो भी मैं ऑनेस्टली बोलता हूँ, मैं जो ये Colour Capsicum ग्रो कर रहा हूँ, इंडिया के जो हिसाब से हर लोग जो ज़्यादा से ज़्यादा पॉपुलेशन प्रेफर करते हैं ग्रीन, उसका तो एवरग्रीन डिमांड रहेगा।
हम्म हम्म ग्रीन ओके। ओके।
जब भी आप Colour Capsicum ग्रो करना चाहते हो, आपका मार्केट का श्योरिटी लेके ही करना है, क्योंकि हर कोई हर चीज़ कर नहीं सकता।
हम्म ओके। ओके।
एग्जाम्पल समझो लास्ट ईयर हमको कोरोना का प्रॉब्लम हुआ, सभी फाइव स्टार होटल, पिज़्ज़ा हट, सभी नॉर्थ नॉर्थ में मैरिज पीरियड सब बंद हो गए।
हम्म बंद हो गया।
तो इधर लोकल तो कोई भी दे तो खाता ही नहीं इसको, कोई भी खाता नहीं।
हाँ यस,
एक बार दो बार खाएंगे, हमको टेस्ट नहीं लगता उसको छोड़ देंगे वो।
छोड़ देंगे। हाँ,
उसको अच्छा भरा ग्रीन ही चाहिए, उसको खारा है, उसको स्पाइसी ही चाहिए।
ग्रीन चाहिए, करेक्ट है।
तो इसका जो मार्केटिंग है बहुत ही सेंसिटिव मार्केटिंग है, बहुत उसको बोलते हैं हम इंग्लिश में niche marketing, specific group of people, specific group of यही प्रेफर करते हैं।
लिमिटेड मार्केट है। okay, करेक्ट है।
तो उसका अश्योरिटी जो भी आपको फ्रंट पे रहता है, कितना लगना क्या नहीं, इस टाइम कैसे रहता है, ओवरऑल इधर कितना क्रॉप हुआ है उसके ऊपर हम डिसाइड करके लेना स्टार्ट करते हैं।
हम्म हम्म
कभी मिलता है कभी नहीं मिलता है। अच्छा क्रॉप है, ऐसा नहीं है कि इसको लिमिटेड में करें तो बहुत अच्छा है, क्योंकि इंडियन का पॉपुलेशन जो मेजॉरिटी है, जैसे यूरोप में समझो, उधर मेजॉरिटी पॉपुलेशन ये प्रेफर करते हैं, मेजॉरिटी पॉपुलेशन प्रेफर करते हैं, हर लोग खाते हैं।
हम्म हम्म ओके। हाँ हाँ हाँ। हम्म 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 हम्म
उधर जितना प्रोडक्शन किए तो टेंशन नहीं है। जैसा हम हरा मिर्ची करते हैं, इतना प्रोडक्शन किए तो टेंशन नहीं है, इधर कमी गिरता है।
हम्म हम्म ओके ओके ओके।
तो ऐसा उधर Colour Capsicum इधर है, इंडिया में ऐसा नहीं है। ये लिमिटेड पीपल ही प्रेफर करते हैं, लिमिटेड ही जाते हैं।
हाँ,
हमको अश्योर्ड मार्केट ये जो जाता है बॉम्बे मेट्रो, ज़्यादा से ज़्यादा मेट्रो में जाता है, मेट्रो में जाता है, एक्सपोर्ट होता है।
मेट्रो सिटी में हाँ। हम्म हम्म हम्म
तो आपको मार्केट का अश्योरिटी अच्छे चेन पकड़ के उसको जाना है, नहीं तो ग्रीन हार्वेस्ट करना बहुत ही अच्छा है।
ओके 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 ओके।
तो मैं फ़िलहाल अभी हैदराबाद को भेजता हूँ, कभी कभी मेरा फ्रेंड्स के साथ बेंगलुरु भेजता हूँ।
हम्म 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 हम्म
मैं मेजरली हैदराबाद, बेंगलुरु, दिल्ली भेजा हूँ।
ओके
वो भी डायरेक्टली कभी नहीं भेजा, क्योंकि मेरा हाफ एकड़ है तो मेरे को वर्कआउट नहीं होगा डायरेक्टली, क्योंकि उन लोगों को जो मैनेज करता है वही मैनेज करता है।
ओके हाँ हाँ। ओके
अगर हम डायरेक्टली मैनेज करेंगे तो प्रॉब्लम होगा।
ओके,
जब ये मेरा प्रोफेशन है तो मैं कर सकता हूँ, मेरा प्रोफेशन नहीं है, अल्टीमेटली हमको डिपेंड रहना ही पड़ेगा।
कर सकते हाँ हाँ। ओके ओके
तो इसलिए हम वेंडर को ही दे देते हैं ज़्यादा से ज़्यादा।
ओके ओके ओके। सर अगर अ, कोई किसान अगर ये Colour Capsicum का अ, खेती करना चाहता है तो हाफ एकड़ में या एकड़ के हिसाब से उनको कितना एवरेज कितना प्रॉफिट हो सकता है अप्रोक्सीमेटली?
जो प्रॉफिटेबिलिटी डिपेंड्स होता है कि आप किस इन्वॉल्वमेंट से कितना इफेक्टिवली आप मैनेज कर पाओगे। आप वर्स्ट मैनेजमेंट करते तो कुछ भी नहीं आएगा, आपको लेके ही जाएगा।
ओके
You are hundred percent make sure that you are going to under loss. आप इंटीग्रेटेड Farming अप्रोच अडॉप्ट करके अगर इंटीग्रेटेड जो ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक कंबाइंड से साइमल्टेनियसली अच्छा कॉम्बिनेशन गए तो आपको मिनिमम एक साल पूरा हाफ एकड़ क्रॉप लेने से आपको तीन से चार लाख रुपये इन्वेस्टमेंट होगा ही।
दोनों मिक्स। ओके हाँ।
तो आपको प्रॉफिट बोलते हो किस बीस रुपये गए तो भी आपको एटलीस्ट पाँच छः लाख तो एक दो लाख तो कमाओगे पक्का।
ओके।
जो अच्छा करते हैं out out of hundred only fifty people can able to manage. So I think will we are going to get, if I God grace, if I get good crop I going to good money.
हम्म Okay. किसान भाइयों, आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बाजू में जो बेल आइकन है उसको प्रेस करना ना भूलें। वीडियो पे बने रहने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।